नमस्कार, आज माननीय प्रधानमंत्री जी के परीक्षा पर चर्चा से प्रेरित Pariksha Parv 6.0 में आप सभी exam warriors का स्वागत है। मैं हूं कल्पेंद्र परमार। हमेशा की तरह हमारे साथ एक खास मेहमान हैं। आज हैं हमारे साथ नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के माननीय कुलपति professor doctor G S Bajpai sir. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
आज आप हमारे साथ आयोग में आए हैं जिसमें हम बच्चों से ढेर सारी बातचीत करेंगे और उनकी समस्याओं का समाधान करेंगे। सर, प्रश्न लेने से पहले आ, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि यहाँ आने से पहले Pariksha Parv को लेकर आपके मन में क्या आया?
मुझे लगा ये बहुत विशेष बात है क्योंकि परीक्षा एक ऐसा प्रकरण है जो कि लाखों करोड़ों विद्यार्थियों से संबद्ध होता है और परीक्षा के संदर्भ में इस आयोग द्वारा एक बहुत लंबी फहरिस्त है कामों की, तो मुझे थोड़ी उनके बारे में जानकारी थी, तो मैं काफ़ी उत्सुक था उत्सुक था कि मैं अपने विचार इस पूरी कार्यक्रम में प्रस्तुत कर सकूं। सो ये मेरे लिए एक बहुत अच्छा अनुभव है।
बिल्कुल सर, जैसा आपने बोला कि आयोग नए नए इनिशिएटिव्स ले रहा है, कहीं ना कहीं बच्चों के लिए इनिशिएटिव्स लेकर प्रयासरत है कि बच्चों की समस्याओं का समाधान करे और उसी के एक भाग है Pariksha Parv, जिसमें हम भारत के विभिन्न exam warriors से सीधे बातचीत करते हैं। हमारे Pariksha Parv में अलग-अलग क्षेत्रों के विशेषज्ञ आते हैं जो कि exam warriors से सीधे लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से जुड़ते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि परीक्षा को लेकर हर किसी के जीवन में तनाव रहता है। आप भी परीक्षा से निकले हैं, हम भी परीक्षा से निकले हैं और आज जो बच्चे हैं जो परीक्षाएं दे रहे हैं वो भी परीक्षा के मारे परेशान रहते हैं। इसी क्रम में आज आ, हमारे पास में परीक्षा को लेकर आ, एक प्रश्न आया है। आ, ये प्रश्न है विवेक कुमार जी जो कि हैं लखनऊ से। इन्होंने बोला है कि क्या आपके जीवन में कभी परीक्षा तनाव आया है?
<laughs> मैं समझता हूँ परीक्षा का तनाव जो है वो प्रत्येक विद्यार्थी को अनुभव करना पड़ता है। हालांकि उस तनाव की थोड़ी सी प्रकृति और मात्रा अलग-अलग हो सकती है, क्योंकि मैं समझता हूँ तनाव इस बात पर आधारित होता है कि आपकी तैयारी कैसी है।
बिल्कुल।
दूसरी बात यह है कि आप इस तनाव को उपजने क्यों देते हैं। जैसे आपने प्रश्न पूछा है कि मैंने परीक्षा के तनाव को महसूस किया या नहीं, मैं समझता हूँ कि जिस स्तर पर हम विद्यार्थी रहते हैं, स्पेशली स्कूल के स्तर पर, उस समय हमारा अनुभव परीक्षा के बारे में थोड़ा सा अलग होता है। तो हर वो चीज़ जिसके बारे में हमें जानकारी नहीं है, जो किसी रूप में अनजान है, उसमें उतरने के पूर्व एक थोड़ी सी नर्वसनेस हमारे सामने रहती है। मैं समझता हूँ तनाव के स्तर अलग अलग हो सकते हैं। सामान्य तनाव बहुत अच्छी चीज़ है, उसको you stress कहते हैं। अगर वो you stress तक है तो वो तनाव आपकी तैयारी में गतिशीलता लाता और वो गतिशीलता आपको बहुत अच्छे से तैयार करने के लिए प्रेरित करती है। तो यहाँ तक मैं समझता हूँ तनाव बहुत अच्छी चीज़ है और मैं ये भी समझता हूँ कि इस तरह का थोड़ा सा नर्वसनेस कह लें या you stress कह लें, वो प्रत्येक विद्यार्थी के पास होना चाहिए ताकि वो बहुत अच्छे से उस एग्ज़ामिनेशन की तैयारी कर सके। क्योंकि एक मानव स्वभाव होता है कल्पेंद्र जी कि बगैर चुनौती के हम बहुत ज़्यादा अपने आप को अच्छे से तैयार नहीं कर सकते। तो जहाँ तक परीक्षा एक चुनौती है और उस चुनौती के मद्देनज़र जो हमारे व्यक्तित्व में एक तैयारी के लिए तनाव पैदा होता है, वो तनाव एक बहुत पॉजिटिव चीज़ है और वहाँ तक मैं समझता हूँ कि कोई बात नहीं है।
वो तनाव ठीक है, कहीं ना कहीं एक लिमिट के आगे तनाव खराब है ना।
जी जी।
बिल्कुल सही बात कही सर आपने। सर एक और प्रश्न है, करण जी हैं जो कि भोपाल से बोल रहे हैं। वो बोल रहे हैं कि ऐसी कौन सी टिप्स हैं जो कि परीक्षा के समय में आपको पॉजिटिव भी रखे, काम भी रखे और कहीं ना कहीं आपको प्रेरित करे कि आप लाइफ में नकारात्मकता की तरफ कम जाएं।
कल्पेंद्र जी, इस बात का जवाब मैं प्रश्नकर्ता से यहाँ से शुरू करना चाहूँगा कि किसी भी चीज़ से निपटने के लिए आपको उसको जानना ज़रूरी है, उसको उतरना ज़रूरी है। पहले हम ये समझ लें कि ये तनाव होता क्यों है, इसके सोर्स क्या है, और उन सोर्सेस को हम लोकेट करें और उसके बाद हम ये देखें तो मनोविज्ञान में एक बड़ी अच्छी बात कही है। वो कहते हैं कि तनाव आपके मस्तिष्क में एक अनजाने भय की वजह से उत्पन्न होता है। जब आप किसी भी कारणवश थोड़े से या तो अपनी तैयारी को लेके किसी मामले में सशंकित हैं तो आप बहुत अच्छे से उसके लिए तैयार नहीं रहते उस बात को प्रेरित करने के लिए। मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि आप सबसे पहले ये देखें कि ये जो तनाव है इसके लक्षण क्या है। हर व्यक्ति कहता है तनाव है। मैं समझता हूँ कि कई बार हम अपनी मनगढ़ंत अनुभव के आधार पे कह सकते हैं कि हम तनाव, लेकिन मैं ये थोड़ा सा इंडिकेट करना चाहूँगा कि तनाव के लक्षण फिजिकल भी होते हैं, जैसे हमें थकान होने लगे, हमारा मुंह सूखने लगे, शरीर में थोड़ा सा दर्द होने लगे या फटीग होने लगे या किसी तरह की, ये ये शारीरिक लक्षण है। तो आप समझ लीजिए कि आप उस तनाव की मात्रा से गुजर रहे हैं, जिसको मैं कहता हूँ ना कि तीन स्तर के तनाव होते हैं। प्राइमरी टेंशन तो वो है जो मैंने अभी you stress कहा, वहाँ तक कोई प्रॉब्लम। सेकेंडरी टेंशन वो है या सेकेंडरी स्ट्रेस वो है जहाँ आपके शारीरिक और मानसिक और कॉग्निटिव स्तर पे ये दिखने लगे कि आपको कुछ अनुभव हो रहा है, तो वहाँ आपको ये जानना ज़रूरी है कि अगर आपको लग रहा है कि आपको उस उस स्ट्रेस की वजह से एंग्जाइटी होने लगी। देखिए, जब दबाव चिंता में बदलता है तो एक बहुत आ, मैं कहूँगा एक गंभीर बात होती है। और एक चीज़ और भी समझना चाहिए हमें कि दबाव जो है वो एक प्रतिक्रिया है। प्रतिक्रिया कैसे कि जैसे हम हर चीज़ जो हमें हमारी नोटिस में आती है उसके लिए हम अपने व्यक्तित्व द्वारा या अपने मस्तिष्क द्वारा एक प्रतिक्रिया व्यक्त करते हैं। तो प्रतिक्रिया क्या होगी? या तो वो प्रतिक्रिया उस संकट का हल कर देगी, और संकट जब रिजॉल्व नहीं होगा तो वो दबाव में बदलेगी और एंग्जाइटी में बदलेगी। तो जो चिंता होती है वो दबाव के प्रति की जाने वाली एक प्रतिक्रिया होती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो हमें चिंता से प्रतिक्रिया नहीं करनी है। तो प्रतिक्रिया ऐसी भी हो सकती है कि ये कोई बात नहीं, मेरी तैयारी बहुत अच्छी है और मैं इस एग्ज़ाम को या इस चुनौती को बड़े सफलतापूर्वक हल कर लूँगा। तो फिर यहाँ पे आपने रिजॉल्व कर लिया। तो हर वो दबाव या हर वो स्ट्रेस जिसको आप रिजॉल्व नहीं कर पाते, जिसका आप हल नहीं ढूंढ पाते हैं, वो चिंता में परिवर्तित हो जाता। तो सारी चिंताएँ आपकी दबाव को डील करने की असफलताओं के कारण उत्पन्न हुई हैं। तो मुझे ये लग रहा है कि आपकी तैयारी ये होनी चाहिए, नंबर एक, कि आपके पास आपकी परीक्षा से संबंधित जो सूचनाएँ हैं, जैसे टाइम टेबल है आपका, डेट्स हैं, टाइप ऑफ क्वेश्चंस जो आपके आने हैं, आपके जो सिलेबस की किताबें हैं, इनकी सूचना आपके पास और उसका स्तर क्या है, एक। नंबर दो, आपके पास रिसोर्सेज और आपकी तैयारी कितनी है। आपने अच्छा टाइम टेबल बनाया है, आपने बहुत पहले से पढ़ाई करना शुरू कर दिया है, ये आपका रिसोर्स है। यहाँ मैं ये भी बताना चाहूँगा, दबाव हर व्यक्ति के जीवन में होता है, लेकिन तैयारी हर व्यक्ति के पास नहीं होती। आपके पास, मैं आपसे कह रहा हूँ, दुनिया में प्रत्येक व्यक्ति स्ट्रेस को अनुभव करता है, लेकिन जो लोग सफलतापूर्वक इस दबाव को डील कर लेते हैं वो वो लोग हैं जिन्होंने उन रिसोर्सेस पे भी अपनी कुशलता हासिल कर ली है जिनका वो इस्तेमाल इस दबाव को डील करने में करते हैं। तो रिसोर्सेज क्या हैं आपके? रिसोर्सेज मैंने बता दिया कि आप एक्सरसाइज करते हैं, आप अपनी हॉबी को परस्यू करते हैं, आपकी लाइफ स्टाइल बहुत स्ट्रक्चर्ड है। तो ये सब चीज़ें आपका दबाव कम करने में बहुत हद तक आपको सफलता देंगी। तो मुझे लगता है इस तरह की तैयारी आपके सम्मुख होनी चाहिए।
नहीं, बिल्कुल सही बात की सर आपने कि कहीं ना कहीं दबाव के लिए ये सारी चीज़ें exam warriors को अपने सामान्य जीवन शैली में प्रयोग में लाना चाहिए। सर हमारे सामने एक और प्रश्न आया है, मोहन जी हैं जो कि मुंबई से हैं। उनका प्रश्न है कि how do I deal with my family's disappointment if my results are not good.
This is again a very crucial question because the influence of peers and family members in perpetuating the stress is highly decisive. And it, it is here that I would like to point out that the role of family members is very important. My, it would be my humble request from all the parents who are witnessing this program that they should not burden their children from the unrealistic expectations. Because what is in their hand? In their hand lies the preparation, effort and endeavor. Allow your children to do that. However, you should not pre-decide that they have to bring first grade, second grade or whatever. Allow them to naturally perform their act of you know, preparation. And as the question has been asked that what the parents would say in case my result is not proper, this can definitely result in some kind of stress and also certain degree of anxiety. I think placing reasonable expectation on the part of children is a good thing, but placing the children through this you know pressure is not a really good thing. I would request the parents that they should become partner in the preparation of their children's examination in terms of understanding the level at which the children are preparing themselves, one. Second, whether they are following certain routine or not, two. Number three, what is their general lifestyle well before the commencement of examination, three. Four, the extent to which they are prepared in terms of having all the resources for examination, and also Allow them to talk to their anybody whom they trust, because every children has some trust, whether it is a friend, it is a relative, it is elder brother, it is father, it is mother or anybody. So have that dialogue or have that trust to conver- converse, and then you will find that they are in a better position and better station to deal with any kind of challenge that is emerging from the preparation of the examination.
Okay, very nice answer sir. Uh, hopefully sir student uh, will take your guide. Sir एक और प्रश्न है जो कि uh, असम से आया हुआ है, उनका uh, रवि हैं। रवि जी पूछ रहे हैं कि क्या आपके जीवन में ऐसा हुआ है कि बेहतर प्रदर्शन के लिए uh, आपको परीक्षा तनाव आया हो, आपने तनाव लिया हो, या फिर जब आपको बेहतर करना हो तो आप ऐसा क्या करते हैं जिससे कि आपको तनाव कम रहे?
देखिए, मैंने अभी बताया आपको, बेहतर प्रदर्शन करने का एक प्रेशर हर उस विद्यार्थी के जीवन में आता है जो कुछ अच्छा अचीव करने की इच्छा रखता है। मैंने भी बहुत अच्छा अचीव करने की इच्छा रखी थी और उसी वजह से मैं भी उस एग्ज़ामिनेशन के स्ट्रेस से निकला हूँ। मुझे अलग अलग स्कूल लेवल पे या कॉलेज लेवल पे कुछ परसेंटेज चाहिए थी। होता क्या है कि आजकल क्यूमुलेटिव परसेंटेज होती है, तो अगर आप एट्थ में अगर बहुत अच्छे मार्क्स नहीं ला पाए तो नाइन्थ में आपको मार्क्स लाने, या सिक्स्थ में अच्छे नहीं ला पाए तो सेवेंथ में लाने, वो कहीं उसका एक क्यूमुलेटिव इफेक्ट होता है जिसकी वजह से आपकी परसेंटेज ठीक हो सकती है। तो ये प्रेशर आपको कई बार परफॉर्म करने के लिए करता। जहाँ तक सवाल है कि उसकी तैयारी मैंने क्या की, मुझे लगता है कि ये इम्पॉर्टेंट नहीं है कि आपने कितनी किताबें पढ़ी या कितनी देर तक पढ़ा। बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आपने अपनी तैयारी कैसे की। कैसे की जब मैं कहता हूँ तो आपको ट्रेंड समझना चाहिए। हर एग्जामिनेशन एक पैटर्न फॉलो करता है, चाहे वो स्कूल के एग्ज़ाम हो, चाहे कोई प्रतियोगी परीक्षा हो। अगर आप पाँच या दस साल के एग्जामिनेशन के पिछले प्रश्न पत्रों का परीक्षण करेंगे तो आप पाएंगे कि देयर एग्जिस्ट सर्टेन पैटर्न। उस पैटर्न को आप स्टडी कीजिए and then you are in a position of a predictability as to what kind of examination structure is going to be. Once you understand that, you can mobilize your resource and energy in preparing your exam in those ways. Plus, एक चीज़ और होती है कि आप टॉप अप कैसे करते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ टॉप अप एक बड़ा पॉपुलर सा वर्ड है।
तो टॉप अप वो कहलाता है कि जैसे आपकी कन्वेंशनल बुक्स जो प्रिस्क्राइब्ड हैं आपके कोर्स में, वो काफ़ी चीज़ें आपको बताती हैं, लेकिन जो स्मार्ट प्रिपरेशन रहती है वो वो विद्यार्थी करते हैं जो दूसरे रिसोर्सेज से, जैसे आपकी पत्र पत्रिकाएँ होती हैं, मैगजीन्स हैं, न्यूज़पेपर्स हैं, वो बहुत सी डाटा और इन्फॉर्मेशन आपको देती हैं। क्या आप उस डाटा और उस इंफॉर्मेशन को अपनी कन्वेंशनल बुक के कॉन्टेक्स्ट में टॉपअप की तरह यूज़ कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे? अगर आप ये कर पा रहे हैं तो मुझे लगता है कि आपकी जो आंसर की क्वालिटी होगी वो इतनी कंपेलिंग होगी कि वो आपको ज़्यादा स्कोर करने की तरफ ले जाएगी। क्योंकि अच्छा स्कोर कौन प्राप्त करता है? जो डिस्टिंक्ट लिखता है। और डिस्टिंक्ट लिखना इसलिए चैलेंजिंग है क्योंकि स्टैंडर्ड बुक्स आर प्रिस्क्राइब्ड और ज़्यादातर लोग एक स्टैंडर्ड तरह से आंसर देते हैं। जो आंसर यूनिक और डिस्टिंक्टिव होते हैं वो वो होते हैं जो टॉपअप की मदद से इस तरह से क्रिएट किए जाते हैं कि उनमें एक यूनिकनेस है और एक डिस्टिंक्टिवनेस है। तो मैं ये रेकमेंड करूँगा कि आप समय से पहले थोड़ी तैयारी कीजिए। आजकल इंटरनेट पे डेटा अवेलेबल है, information अवेलेबल है, और अभी लेटेस्ट कोई चीज़ अगर घटना घट गई, आपकी किताब तो छपी थी दो साल पहले, लेकिन दो महीने पहले कुछ एक बड़ी घटनाक्रम हो गया, कोई पॉलिसी में चेंज हो गया, इकोनॉमी में चेंज हो गया, कोई साइंटिफिक इनोवेशन हो गया, अगर आप इस इन पीसेज ऑफ information को अपने आंसर्स में ले आ सकते हैं, मैं आपको इस बात की गारंटी दे रहा हूँ कि आपका आंसर बहुत डिस्टिंक्टिव होगा और जो मार्क्स आप अचीव करेंगे उसमें काफ़ी वेरिएशन होगा।
ज़रूर सर, आपने जो गाइड किया है उनसे बच्चे लाभान्वित होंगे। सर एक और प्रश्न है, कानपुर से हैं आस्था जी, जिनका प्रश्न है कि कई ऐसे विषय हैं जो कि उन्हें पसंद नहीं है या अरुचिकर हैं, उन विषयों में कैसे वो रुचि लाएं और क्या-क्या साधन है जिसके माध्यम से वो उस विषय को और अधिक अच्छे से पढ़ पाएँ।
देखिए, विषयों का अरुचिकर होना इस बात का संकेत है कि या तो आपकी उस विषय में गति नहीं है एक, या दूसरा उस विषय में आपकी बहुत तैयारी नहीं है। मैं समझता हूँ किसी भी विषय को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए ये ज़रूरी है कि आप उस पर थोड़ा सा समझने की कोशिश करें कि ये विषय आपको अरुचिकर क्यों लग रहा है, क्योंकि आपने पहले से तय कर लिया है कि मेरी रुचि इस सब्जेक्ट में नहीं। आप ऐसे अप्रोच से मत जाए, क्योंकि विषय चाहे अरुचिकर हो चाहे रुचिकर हो, एग्जामिनेशन आपको उस विषय में देना और उस विषय में भी स्कोर करना है। बल्कि रुचिकर विषयों में स्कोर कर जाना ज़्यादा चुनौती नहीं है, क्योंकि वो आपकी पसंदीदा विषय है, आप उसको ज़्यादा पढ़ेंगे और ज़्यादा अच्छे से आप उसमें मार्क्स भी लाएंगे। लेकिन मुझे लग रहा अरुचिकर विषय जिनको आप कहते हैं उनको आप थोड़ा सा मैंने अभी बताया कि उन पर कुछ टॉप अप कीजिए, कुछ थोड़ी इंटरेस्टिंग information लाइए, अपने आंसर्स को की को देने के जो तरीके हैं उनमें इनोवेशन कीजिए। आप अपना आंसर शुरू कैसे करते हैं? जैसे एक क्वेश्चन आया है आपको परीक्षा में, आपकी पहली लाइन क्या कहती है? अगर मैं पहली लाइन में ये लिखूं कि इस प्रश्न का उत्तर चार भागों में विभाजित है, ये लाइन लिखते ही जो एग्जामिनर है, जो मेरी कॉपी चेक कर रहा है, उसके माइंड में एक थॉट क्रिएट होगा कि ये जो विद्यार्थी है ये पहले से बहुत निश्चित है कि इस प्रश्न का उत्तर को कैसे ऑर्गेनाइज करना है।
बिल्कुल।
तो पहली लाइन में आपने डिक्लेयर कर दिया कि what I am going to do. ज़्यादातर बच्चे पहली लाइन में कुछ नहीं पता रहता, बस वो लिखना शुरू करते और अंत तक लिख जाते और उस प्रश्न के उत्तर की जो रचना होती है वो क्या होने वाली है उनके कंट्रोल से बाहर चली जाती है। तो आप वो कंट्रोल शो कीजिए in the beginning of your answer और डिक्लेयर कीजिए कि मेरे जो उत्तर का प्रारूप है और उसकी संरचना है वो क्या होने वाली है। अगर आप इस तरह के छोटे-छोटे टिप्स इस्तेमाल करेंगे जो एग्जामिनर को प्रेरित करेंगे पढ़ने के लिए, जैसे आप लिखेंगे कि इस इस समस्या के चार भाग हैं, इस समस्या को पांच तरह से डिवाइड, तो इस तरह से आप उसको आगे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं एग्जामिनर को, उस उत्तर को पढ़ने के लिए उसके मन में आप एक एक एक, एक जिज्ञासा प्रस्तुत कर रहे हैं। तो एक बहुत अच्छी अप्रोच होगी ये।
नहीं, बिल्कुल सर, आपके जवाबों से लाभान्वित होंगे हमारे exam warriors. सर एक और प्रश्न आया है, दिल्ली से हैं, मानसी जी पूछ रही हैं कि मतलब इस कॉम्पिटिटिव लाइफ स्टाइल में कैसे मैं अपने आप को रिफ़्रेश रखूं और कैसे फोकस्ड रखूं, क्योंकि बच्चों को देखते हैं हम लोग कि इस टेक्निकल रिवॉल्यूशन में कहीं ना कहीं वो टेक्नोलॉजी में इतने ज़्यादा संबद्ध हैं कि वो पढ़ाई से थोड़ा सा दूर होते हैं या फिर उन पर और भी कार्य रहते हैं। तो वो पूछ रहे हैं कि कैसे अपने आप को फोकस रखूं मैं और कैसे अपने आप को रिफ्रेश रखूं।
देखिए, ये बात बहुत इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि जिस ज़माने में हम लोगों ने परीक्षाएं दी हैं उस समय हमारे पास डिस्ट्रैक्शंस बहुत कम थे, हमारा ध्यान भटकाने के जो संसाधन थे वो बहुत सीमित थे। Today you have number of things which tend to deviate and divert your attention from core of your work. अब वो सब जानते हैं, मैं बार बार उन बातों को कहें, आपसे कहा जाता होगा कि मोबाइल है, टेलीविज़न है, सिनेमा है, ये चीज़ें आपका ध्यान, और कई बार आपको इनका एडिक्शन इतना हो गया है कि आप बहुत देर उससे दूर नहीं रह सकते। अगर आप टोटल अपना स्क्रीन टाइम देखें तो आपको खुद लगेगा कि उतना शायद आपका स्टडी टाइम नहीं है जितना आपका स्क्रीन टाइम है।
तो इस बात को लेके आपको थोड़ा सा एक चीज़ देखनी पड़ेगी, जो पहली जनरेशन, जो हम लोगों की जनरेशन के बच्चे हैं, मैंने ये देखा कि आप ज़्यादातर सफलता इस बात से हासिल करते कि आपका फोर्टिट्यूड कितना है, दृढ़ता कितनी है आपकी। मानसिक दृढ़ता का मतलब ये है कि अगर आपने संकल्प लिया है कि मुझे फ़ोन या ओटीटी या नेटफ्लिक्स नहीं देखना है एक महीने दो महीने, तो आप उस पे कायम रहें, क्योंकि बिना डिसिप्लिन के कुछ नहीं हो सकता। मैं आपको बताऊं, जो थोड़ा सेक्रीफाइस होता है और जो थोड़ा डिसिप्लिन होता है, वो आपको सिर्फ एक डिसिप्लिन के लिए नहीं है, वो आपको मानसिक रूप से स्ट्रांग करता है। जब आप मेंटली स्ट्रांग होते हैं तो आप कुछ भी कर सकते हैं। अब आप देखिए, ट्वेल्थ फेल जो पिक्चर आई थी, कल्पेश जी, उस ट्वेल्थ फेल जो सिनेमा है उसमें मनोज कुमार शर्मा की स्टोरी क्या है?
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर।
सिर्फ एक चीज है, वो है दृढ़ता। उनके पास संसाधन इतने नहीं हैं और उनके पास इतनी और चीज़ें नहीं हैं जिनके आधार पे वो अपना संकल्प आगे बढ़ाएं, लेकिन दृढ़ता के माध्यम से उन्होंने एक लंबी यात्रा तय की, उन्होंने एक बहुत बड़ी परीक्षा में सफलता आयोजित की। तो मैं समझता हूं कि अच्छी चीज़ों से प्रेरणा लेके आप बहुत अच्छे तरह से इस एग्ज़ामिनेशन को आ, पास कर सकते हैं। दूसरी चीज़ ये नहीं कि परीक्षा हो रही है तो आप सुबह से शाम तक किताबें पढ़ें। बीच बीच में आपका अगर संगीत सुनने में रुचि है, कोई पत्र पत्रिका पढ़ने में रुचि है, एक्सरसाइज ज़रूर कीजिए। एक बहुत बड़ा लॉस ये हो रहा है इस जनरेशन का कि आप फिजिकली बहुत एक्टिव नहीं हैं, आप एक जगह बैठे रहते हैं लंबे समय तक। धीरे धीरे आपका सिस्टम बहुत ज़्यादा आपके अंदर एक्टिविटी बिल्कुल कम हो जाती, तो आपका जो कंसंट्रेशन पावर है वो भी कम हो जाती है। तो मुझे लगता है कि थोड़ी सी आप फिजिकल एक्सरसाइज करें, थोड़ा सा entertainment भी करें और पावर नैप भी लें और थोड़ा सा आप कोई क्रिएटिविटी में करें। आप कुकिंग कर सकते, थोड़ी देर कुकिंग करें और फिर वापस आए आप एक टाइम टेबल पे। आप देखेंगे कि आपके आप बहुत क्रिएटिवली इस चीज़ को हैंडल कर सकते हैं।
नहीं सर, बिल्कुल आपकी जो सलाह है, जो आपके अनुभव हैं, उनसे हमारे exam warriors निश्चित ही लाभान्वित होंगे। सर एक और प्रश्न है जो कि पुणे से है, दिव्या प्रश्न कर रही हैं। वो पूछ रहे हैं कि आप एक वीसी के तौर पर हैं एनएलयू में, तो आप कभी स्ट्रेसफुल सिचुएशन में आते हैं तो आपको कौन मोटिवेट करता है, कैसे आप अपने आप को मोटिवेट रखते हैं?
बिल्कुल ठीक बात है। मैं मैं
क्योंकि तनाव तो हर किसी के जीवन में आता है, आपके भी जीवन में निश्चित है और हर उम्र पे आता है।
जी।
बस ये है कि उनके दायित्व बदल जाते हैं, उनका स्वभाव बदल जाता है। तो आप कैसे इन तनावों से?
बिल्कुल, मैं अपनी इस पोजीशन के दौरान जब मैं काम करता हूँ तो मुझे बहुत से तनावपूर्ण क्षणों से गुजरना पड़ता है।
लेकिन मैं मैं जो करता हूँ मैं वो आपको बता रहा हूँ, और मैंने अपने जीवन में उसका बड़ा प्रयोग किया है। वो क्षमता शायद आपको अनुभव के आधार पे आ जाती, मैं आपसे उम्र में निश्चित रूप से बड़ा हूँ तो शायद मैंने उस अनुभव के आधार पे कुछ उन चीज़ों को पे थोड़ी सी क्षमता हासिल की है जो मुझे समय समय पे थोड़ा सा स्फूर्त करती हैं। पहली चीज़ ये है कि मैं प्रॉब्लम को समझने की कोशिश करता हूँ। प्रॉब्लम को समझने की कोशिश करना मतलब उस पर विजय पाना, क्योंकि आप समझते नहीं हैं चीज़ों को। एक दूसरी चीज़ ये है, तनाव कम करने का सही तरीका है कि मैं इंग्लिश में एक सेइंग है, not everything is worth fixing for, move on. तो हर छोटी मोटी चीज़ जो आपकी ज़िंदगी में आती है उस पर आपको ज़रूरी नहीं हर चीज़ आप हल करें। हल आप उन्हीं चीज़ों को कीजिए जो बिल्कुल ज़रूरी हैं, जिन पे आपको तुरंत अटेंशन देने की ज़रूरत है। तीसरी चीज़, गैर ज़रूरी चीज़ों को अपनी जो सर्कल ऑफ थिंकिंग है उससे बाहर कीजिए, क्योंकि आपकी बहुत सी एनर्जी ड्रेन होती है बेवजह की बातों में। इंडल्ज आप तुरंत मत कीजिए। जैसे मैं आपको बताऊं, मेरे पास कोई समस्या आती है स्टूडेंट्स को लेके या इनडिसिप्लिन को लेके या कोई और बात को लेके, मैं तुरंत उसको हल करने नहीं, मैं उनसे कहता हूं कि आप मुझसे दो घंटे बाद मिलिए या शाम को मिलिए, लंच के बाद मिलिए, मैं कल बात करूंगा। तो जो पार्टी बहुत एग्रेसिव मोड में आ रही है मेरे पास, दो घंटे बाद उनको भी एक सेंस आता है कि मैं क्या प्रॉब्लम लेके गया हूँ, मुझे भी एक बेटर सेंस आता है कि ये क्या कह रहे हैं। और जब हम दो घंटे बाद मिलते हैं, हम दोनों एक बहुत अच्छे फ्रेम ऑफ माइंड में होते हैं और हम बहुत जल्दी सॉल्यूशंस पे आते हैं। एक ये तरीका है। दूसरा तरीका मेरा ये है जिसको मैं कहता हूँ डिटैचमेंट। मेरी क्षमता है कि मैं कुछ चीज़ों से बड़ी सफलतापूर्वक अपने आप को अलग करता हूँ, वो चीज़ें मुझे फिर प्रभावित नहीं करती। तो मैं डिसाइड करता हूँ कि इस चीज़ से मुझे अपने आप को बाहर रखना है, और मैं एक बार जब निर्णय लेता हूँ कि मुझे इससे अपने आप को अलग रखना है, मैं उन चीज़ों को लगभग भूल जाता हूँ। मैं अपनी एनर्जी ये मान के चलता हूँ कि लिमिटेड है, उसको बहुत ध्यान से इन्वेस्ट करता हूँ उन्हीं चीज़ों पे। और एक और चीज़ है, begin with end in mind. जो सॉल्यूशन आपके माइंड में है उसको सोच लीजिए, उसके बाद आप अपनी बात आगे बढ़ाइए। आप किसी से बातचीत कर रहे हैं तो आप सोचिए कि इस व्यक्ति से मैं चाह क्या रहा हूँ, ये पहले पता होना चाहिए आप, फिर आप अपनी चर्चा आगे बढ़ाइए और आप निश्चित रूप से उस उद्देश्य को प्राप्त करेंगे। क्योंकि मुझे याद है एक बहुत तेजस्वी लेखिका है रोंडा, उनका एक लॉ ऑफ अट्रैक्शन है।
लॉ ऑफ अट्रैक्शन को आप अपने जीवन में ज़रूर कीजिए। लॉ ऑफ अट्रैक्शन एक मनोविज्ञान के बहुत बड़े सिद्धांत पे आधारित है कि हर वो चीज़ जिसके बारे में आप बहुत गहनता से सोचना शुरू करते हैं, उसको विजुलाइज करना शुरू करते हैं, वो आपके जीवन में होने लगती है। तो अगर आप एग्ज़ाम में सफलता की तरफ देखना चाह रहे हैं तो सफलता को बहुत गहराई में अपने अंदर तक उतारिए और उसको देखिए कि वो आपके जीवन में you know फलित हो रही है। तो धीरे धीरे वो पॉजिटिविटी जो यूनिवर्स में है, क्योंकि आप एक मैग्नेट की तरह हैं और यूनिवर्स में हर चीज़ है, तो वो मैग्नेट से आप अट्रैक्ट क्या करना चाह रहे हैं। अगर आपकी थिंकिंग डिफेक्टिव है, आप हर समय कुछ उल्टी सीधी बात, तो आप उन चीज़ों को अट्रैक्ट करेंगे, वही चीज़ आपके क्रियाकलाप में प्रदर्शित होने लगेगी या आपके इर्द गिर्द होने लगेगी। लेकिन अगर आप अच्छी चीज़ों को अट्रैक्ट करने के लिए प्रेरित हो, तत्पर हैं, तो आप देखेंगे कि वो चीज़ें आपके जीवन में होने लगेंगी। बड़े बड़े लोगों ने बड़ी बड़ी उपलब्धियां लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बेसिस पे की हैं। विद्यार्थी इसकी तरफ ज़रूर देखें और आपको सफलता मिलेगी।
नहीं, ज़रूर सर, आपके जो अनुभव हैं, आपकी जो रणनीति है, वो हमारे exam warriors के लिए निश्चित ही कारगर साबित होगी। सर, इसी कड़ी में एक और प्रश्न है, नितिन जी हैं जो कि वाराणसी से हैं। उनका प्रश्न है कि how should we avoid tension and और any panic attacks about results after exams?
Definitely, when results are declared and if suppose results are not according to your expectation, you feel frustrated. But then you believe one thing, that the things which have happened, they are not in your control. What is in your control is your future. Important is the thing that what's next. Declaration of one result doesn't end your life. Rather, it, it gives you another opportunity to excel on. Important thing remains is to what you do next. I think you need to work out the areas in which you are weak, one. Number two, whether your resource were lacking, whether your strategy was poor, and you need to actually collect the data and information on, on all these aspects and re-strategize yourself and your goal again and rework. Because keep moving, keep working is the mantra. One examination, one failure, uh, is not something. Again, 12th fail, uh, movie comes here. And I also feel you must have heard of Steve Jobs. Steve Jobs की क्या life story थी? Steve Jobs was a dropout. He was not great, greatly successful. So he failed one exam, the question that you are asking. He failed one examination and he decided to do something different. And he became a great entrepreneur. And because of that, he was able to establish the company like Apple. And he, he, he said that, uh, I have, I have done my job. And once he was fired from Apple, You know what he said? A person who has been thrown out of the company, he is seeing something great or something fruitful even in that frustration. And in his speech, he says that now I am feeling relieved because I want to begin again. Sometimes the burden of success makes you tired, and there is an opportunity to initiate the things again in my life. And he actually did it, and he again created a very great animation company, and his success story was rewritten after failing.
True sir, true. Sir, बहुत सही बात बोली आपने कि कहीं ना कहीं प्रेरणाएं आदमी को जीवन में कहीं से कहीं पहुंचा सकती हैं, है ना। सर, एक और प्रश्न है हमारे पास में, एक दामोदर हैं जो कि तेलंगाना से हैं। उन्होंने बोला है कि आप अपने जीवन में जब भी क्रिटिकल सिचुएशन में आते हैं तो ग्रेट डिसीजन, बड़े डिसीजन कैसे लेते हैं, क्योंकि मैं अपने जीवन में जब भी कठिन परिस्थितियों में आता हूँ तो अच्छे डिसीजन नहीं ले पाता हूँ।
ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि जब आप, मैंने अभी आपसे कहा था कि अच्छे डिसीजन लेने का समय वो नहीं है जब आप क्राइसिस में हो। अच्छे डिसीजन आप तब ले सकते हैं जब आप पीस में हो। तो एक पीस क्रिएट करनी रहती कि जब आपको कोई बड़े निर्णय लेना हो, आप मान के चलिए कि आप मेंटली बहुत काम हैं। अगर आप बहुत मेंटली फ्रस्ट्रेटेड हैं, और मैं समझता हूँ वक्त हर किसी के पास रहता है, हम जल्दबाजी करते हैं, इतना कोई रेल नहीं छूटी जाती है कि आपके सामने कोई सिचुएशन आती है और अगले मोमेंट में आपको निर्णय लेना। अगर आप बड़े निर्णय लेने की प्रक्रिया में हो, मेरा आपसे आग्रह है कि आप थोड़ा सा उसमें पॉज कीजिए, पेपर पेन लीजिए, जितने ऑप्शंस आपके पास हैं उस सिचुएशन में उनको लिखिए आप, और हर ऑप्शंस की एक आप स्वॉट एनालिसिस कीजिए कि उसकी स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेसेस क्या है, अपॉर्चुनिटी क्या है, थ्रेट क्या है। जब आप ये स्वॉट एनालिसिस करेंगे तो आपको हर डिसीजंस के प्रोस एंड कॉन्स पता चलेंगे। वो बेस्ट डिसीजन जो है वो आपको नज़र आने लगेगा। हर डिसीजन में रिस्क होती है, क्योंकि मैंने आपको भी बताया अच्छे एक्ट वो नहीं है जो वो वेल थॉट आउट, अच्छे एक्ट्स वो हैं जो आपने कैसे किए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार बहुत सी चीज़ें आपके हाथ में नहीं रहती हैं, वो बाहर बहुत लोगों के हाथ में होती कि वो आपको कैसे लेते हैं या कैसे प्रतिक्रिया करते हैं, लेकिन आप जो कर सकते हैं उसके बारे में आप अपनी तैयारी रखिए। और मैं आपको बता रहा हूँ, तैयारी करने का सबसे अच्छा समय वो है जब आपके जीवन में नितांत शांति है, सब चीज़ें सामान्य चल रही हैं। उस समय आप बड़ी चीज़ों के बारे में सोचें, उनको करने के बारे में सोचें, क्योंकि जब क्राइसिस आता है उस समय आप बहुत अच्छी स्थिति में नहीं रहते इन कामों को करने की।
ज़रूर सर। सर हमारे पास एक और प्रश्न आया है जो कि अजय हैं, जो दिल्ली से हैं। वो बोल रहे हैं कि what and who inspires you in your school life. ऐसी कौन सी चीज़ है, कौन लोग हैं जो आपको अपने स्कूल के समय में प्रेरित करते थे?
See, generally at uh, school level, I always say the first of all, your family members around you, they inspire you it, in terms of taking you to different life situation where you want to really achieve something. Secondly, there are, see, in every, you know, student's life, the most ideal person is the teacher.
True.
So we have seen our teacher and we used to think the teacher is the strongest person on the earth. We thought teacher is everything because teacher is communicating you about the history, he is telling you about the universe, he is telling you about the complex mathematics. So we thought he is the reservoir of the knowledge, therefore he is the strongest person in, in, in the universe. So in my life, I, I was looking up to a number of teachers who were teaching me, and I wanted to be like them. And I thought if I become a teacher like them, I would be very powerful, very successful. So these initial thoughts have prompted me to go ahead alongside their story, and they have really inspired me a lot.
Okay sir, okay. Sir एक और प्रश्न है जो कि बिहार से है, पटना से, मिहिर जी का। वो पूछ रहे हैं कि मैं नौवीं कक्षा का छात्र हूँ और मैं आलोचनाओं से घबरा जाता हूँ, कहीं ना कहीं मेरे मार्क्स कम आते हैं या मेरी तैयारी अच्छी नहीं रहती है, या फिर मैं स्कूल में अपने प्रश्नों का जो शिक्षक जो प्रश्न पूछते हैं उसका जवाब नहीं दे पाता हूँ, तो मैं घबरा जाता हूँ। उन आलोचनाओं से मैं कैसे बचूं?
हम्म। मुझे लगता है, देखिए, एक बात मैं यहाँ पे और ऐड करना चाहूँगा कि कोई भी समस्या आपको किस स्तर तक प्रभावित करती है, ये इस बात पे भी निर्भर करता है कि आपका व्यक्तित्व कैसा है। देखिए, बहुत अलग-अलग व्यक्तित्व के लोग रहते हैं। जैसे मनोविज्ञान में कहते हैं, एक व्यक्तित्व होता है जिसको हम एक्सट्रोवर्ट कहते हैं। वो वो लोग होते हैं जो बड़े प्लेफुल रहते हैं, स्पोर्टी रहते हैं, आउटगोइंग होते हैं, वो परवाह नहीं करते लाइफ में, फेल भी हो जाए तो वो हंसते रहते हैं, आपको मिलेंगे वो, उन्हें हाँ उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो दो-दो साल फेल होते रहते हैं। एक होता है इंट्रोवर्ट, वो बहुत टची होता है, सेंसिटिव होता है, सेंटिमेंटल होता है। एक होता है एम्बिवेलेंट, जो तीसरे दोनों का मिक्स होता है, और भी बहुत होते हैं।
कुछ लोगों में ये होता है कि उनमें सेल्फ क्रिटिसिज्म, सॉरी, या किसी भी तरह के क्रिटिसिज्म से प्रभावित होने के लिए वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, वो बल्कि बहुत ज़्यादा शाई भी होते हैं और उनकी जो सेल्फ स्टीम है वो बड़ी कमज़ोर होती है। अगर आपकी सेल्फ स्टीम कमज़ोर है, अगर आप बहुत ज़्यादा टची हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं, तो आप किसी भी व्यक्ति की आलोचना, आलोचना तो क्या, अगर कोई आपकी तरफ ज़्यादा देर तक देखने लगे तो आप नर्वस हो जाते हैं। ऐसे भी बच्चे मैंने देखे, और वो उस नर्वसनेस की वजह से वो कॉर्नर हो जाते हैं, वो बहुत कम बात करते हैं, वो लोगों के सामने आने में उन्हें बड़ी दिक्कत होती है, उनकी सोशल स्किल बहुत प्रभावित होती है। मैं समझता हूँ कि इसमें अभिभावकों का और थोड़े से अगर आप जो आजकल काउंसलर्स होते हैं स्कूलों में, उनकी आप मदद लें। मैं आपको बताऊं, ये कोई बड़ी समस्या नहीं है। काउंसलर आपको ये बताएगा कि जो व्यक्ति आपकी आलोचना कर रहा है वो बड़ी एक सामान्य सी बात कर रहा है, आप उसको उसी ढंग से लें जिस ढंग तक लेनी, बल्कि उससे आप लेसन लें कि क्या करना है। क्योंकि क्या होता है कि हर दबाव या हर आलोचना या हर प्रतिक्रिया को सहन करने के लिए हमारे व्यक्तित्व के अंदर कुछ मनोरचनाएं होती हैं जिनको हम मेंटल मैकेनिज्म्स कहते हैं। वो लोग जो इन मेंटल मैकेनिज्म्स का बहुत अच्छा इस्तेमाल करते हैं वो बड़ी जल्दी इन चीज़ों से बाहर निकल जाते हैं, चाहे वो कॉन्फ्लिक्ट हो, चाहे स्ट्रेस हो, चाहे एंग्जाइटी हो। वो मेंटल मैकेनिज्म्स या मानसिक रचनाएं क्या है, जैसे मैं कहूँ डे ड्रीमिंग है, रैशनलाइजेशन है, you know adjustment है, ये सब चीज़ें हम डे टू डे पे करते हैं, ये मनोरचनाएं कहलाती हैं। आप अपने काउंसलर के पास जाके पूछिए, ये सवाल पूछिए, क्या मैं अपनी मनोरचनाओं का ठीक से प्रयोग कर पा रहा हूँ अपनी लाइफ में या नहीं? क्योंकि जितनी सफलतापूर्वक आप इन मनोरचनाओं का उपयोग कर पाएंगे, आप देखेंगे कि आप उस स्ट्रेस से बाहर हैं।
नहीं, बिल्कुल सर, आपकी बातें जो हैं, आपके जो अनुभव हैं, उससे हमारे exam warriors लाभान्वित हो रहे होंगे। अ, सर एक और प्रश्न है, जयपुर से है, रवि जी पूछ रहे हैं कि what role do you think support from friends and family plays in coping with exam stress?
This is most important, I would say, and this is least happening in our context. When I say children who is into examination process, he is, he should not be left alone. The role of family, friends is very different. They should be little watchful and supportive and always, you know, extending hands in terms of seeing fact that we should give company to them, one.
We should, you know, provide the other forms of support, like sometime entertainment, sometime of conversation, sometime of casual chat. So they should visit. And I always believe when we used to get tired from the examination preparation, we used to go to our friends and we'll do some light chit chat and come back fresh and again indulge in our study. Similar role to be played by the friends, peer groups and parents, and it's a great stress buster, I would say.
बिल्कुल, ज़रूर सर। सर एक और प्रश्न है जो कि दीपक पूछ रहे हैं अभी कर्नाटक से। उनका प्रश्न है कि how can we maintain a healthy balance between studying and taking breaks to prevent burnout during exam stress?
Again, so I think you need to create a structured lifestyle. As I have said, ki what is your diet? Sometime, as I have said, stress, uh, affects you, uh, very differently. One is, suppose the symptoms are on your physical side. I mean, ki you are feeling there is a hunger loss, uh, there is a, a sense of, uh, you, you don't want to eat, your sleep disorder is there, or suppose you are feeling fatigue. These are the physical sign of stress. You need to cope up with that. What is the coping mechanism to alleviate the pressure of this? You should do some exercise, you should run, play cricket, play any game. That is very, very refreshing and very, very creative. If the sign are happening at the level of emotions or mental level, then you need to deflect yourself. I mean, removing your attention from this thing and move attention to other thing. You know, there is a very interesting thing in human psychology. Your attention at a time can remain only on one thing. You cannot be attentive two things at the same time. That's a great advantage. So shifting the attention, the moment you shift the attention from stress to X, Y, Z, you become free. And if you are able to do some meditation, or if you are able to do some mindfulness exercises, those are available. I think they can be immensely helpful. And don't use the extreme words like burnout. Burnout doesn't happen in a, in a, in a, in a hush, you know, because, uh, this is a long process. So I don't think it's a case of burnout. It's a case of simple stress. So recognize your stress, read the sign, and do certain coping mechanisms which I have said, how they are going to be very, very helpful, uh, in, in your case. Thank you.
Sure sir, your words may inspire and motivate our exam warriors. Sir अगला प्रश्न जो आया है uh, वो कर्नाटक से ही है। सर, इसमें दिव्या जी हैं, वो पूछ रही हैं कि अच्छे परिणामों के लिए कितने घंटों की स्टडी करनी होती है और ऐसा क्या करें जिससे कि हमारे परिणामों में और सुधार आए।
देखिए, मैं ये मानता हूँ कि पहले हम लोग जो कन्वेंशनली एग्ज़ाम की तैयारियाँ करते थे और जब हम ये कहते थे कि आज हमने दस घंटे पढ़ाई की, तो ये माना जाता था कि ये ज़्यादा इंटेलिजेंट व्यक्ति है और ये ज़्यादा अच्छे मार्क्स लाएगा।
बिल्कुल।
लेकिन मैं आपको बता दूँ कितने घंटे आप पढ़ रहे हैं और आपका रिजल्ट क्या होने वाला है, इसमें कई बार बहुत ज़्यादा सहसंबंध नहीं होता। इम्पॉर्टेंट ये है कि उन घंटों का प्रयोग आप किस तरह से कर रहे हैं। मैंने अभी इसी कार्यक्रम में थोड़ी देर पहले कहा था कि आपके पास हर सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई ना कोई प्लानिंग होनी चाहिए जो आपको अपने टीचर से मिलकर पहले तय करनी चाहिए कि अगर आपको उस सब्जेक्ट के जो मटेरियल है वो इकट्ठा आप कैसे करें, एक ये रहता। और वो मटेरियल मैंने आपको बताया अपडेटेड कैसे हो, एक। दूसरी चीज़, उत्तर लिखने की जो प्रक्रिया हो वो क्या हो। आप थोड़ा सा घर में बैठ के सारे लोग ट्राई करते होंगे, आप किसी को दिखाएँ आपके लिखे हुए जवाब और उन पे आप फीडबैक लें और जो वो फीडबैक आपको मिलता है उस पर आप काम करें। और मैंने आपको बताया कि दिक्कत ये होती है कि घंटों को आप, परीक्षा तो एक लंबे समय चलती है, जैसे आप महीने भर पहले से तैयारी कर रहे हैं तो उन दिनों आप अलग तरह से पढ़ते हैं, जो जो आप एग्ज़ाम डेट के नज़दीक आते जाते हैं आपकी तैयारी बदलती जाती है। फिर आप शॉर्ट नोट्स पे आ जाते, फिर आप स्लिप्स पे आ जाते, फिर स्लिप पैड पे आ जाते हैं। तो ये सब चीज़ें स्ट्रेटेजिक हैं आजकल। तो मुझे लग रहा है कि आप किसी न किसी एक प्लानिंग के तहत अपनी पढ़ाई करें और उन घंटों का अच्छा उपयोग करें और आप अपनी मेमोरी भी दुरुस्त रखें, क्योंकि बहुत सी चीज़ें मेमोरी का भी मामला रहता है कि कितनी चीज़ें आपको याद रहती। कुछ लोग रहते हैं कि उन्हें बहुत जल्दी चीज़ें भूल भी जाते हैं, तो इसका अर्थ है कि आपने उसको सिर्फ मेमोरी लेवल पे किया। इम्पॉर्टेंट है कि आप उसको इनग्रेन करें और इंफॉर्मेशन को नॉलेज में कन्वर्ट करें।
ट्रू सर, ट्रू। सर, एक और प्रश्न है जो कि गुवाहाटी से है, विनय का प्रश्न है सर कि how can parents and educators support students in dealing with exam stress effectively?
नहीं जी, इसका यही जवाब है कि मैं समझता हूँ जो एजुकेटर्स हैं, क्लास टीचर हैं, पेरेंट्स हैं, वो दो तीन चीज़ें देखें कि बच्चे को का लेवल क्या है। जो बच्चा ऑलरेडी बहुत हाई क्लास स्कोर कर रहा है उसको तो चैलेंज कोई ख़ास रहता नहीं है, क्योंकि उसको सक्सेस मालूम है, he has a success story behind, so he will follow the steps and he or she will get the good marks. Problem यह है कि जो बच्चे जिनमें अटेंशन डेफिसिट है, एक क्लास ये होती है कि कुछ बच्चे अलग, देखो बच्चों को भी आपको डिवाइड करना पड़ेगा। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं वो इंटेलिजेंट तो होते लेकिन उनका अटेंशन स्पैन बहुत कम होता है।
मतलब वो बहुत ज़्यादा देर किसी चीज़ पे कंसंट्रेट नहीं करेंगे। लेकिन अगर वो कंसंट्रेट कर लें तो उसके बाद उनका रिजल्ट बहुत अच्छा होता। तो ऐसे बच्चों को पेरेंट्स और एजुकेटर्स को ये देखना चाहिए कि इनका अटेंशन जो है वो डिविएट ना हो, डिसरप्ट ना हो। उनको ज़्यादातर मौका ये देना चाहिए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा समय बिना उन डिफ्लेक्शंस के, जैसे मोबाइल है, टीवी है, उसके बगैर वो काफ़ी देर तक बढ़, वो टाइम आप बढ़ाते जाइए। जैसे मैं आपसे पूछता हूँ कि आप बिना अटेंशन अपना डिविएट किए हुए कितने देर तक पढ़ सकते हो, ये बच्चा, हर बच्चे को ये कैलकुलेट करना चाहिए कि आप लगातार कितनी देर तक बिना अपना अटेंशन डिविएट किए हुए पढ़ सकते हैं। हर बच्चे का एक अपना स्कोर टाइम आएगा, कोई किसी का पंद्रह मिनट होगा, किसी का तीस मिनट होगा, बहुत होता है तीस मिनट बिना डिफ्लेक्ट किए हुए पढ़ना।
ट्रू, बिल्कुल सही बात है।
तो वो आप देख लें, उसके बाद आपको पता चल जाएगा। अगर उस बच्चे का अटेंशन स्पैन फाइव मिनट्स भी नहीं है तो उसको काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि हर सब्जेक्ट अलग तरह का अटेंशन स्पैन मांगता है। जैसे अगर आप फिजिक्स पढ़ रहे हैं या मैथ्स पढ़ रहे हैं तो बहुत देर तक आपको उस पर अटेंशन लेना, अगर आप बहुत देर तक अटेंशन नहीं देंगे तो आप वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो ये छोटी छोटी सी क्रियाएं हैं, मुझे लग रहा है इसमें टीचर्स को बहुत देखना चाहिए और पेरेंट्स को ये देखना चाहिए, वो अपने बच्चे को पहचाने। बच्चे पे आप सीधा ये मत कहें कि आप फर्स्ट क्लास लाओ, पहले पता करो इस बच्चे के प्लस और माइनस क्या है। उसके प्लस बहुत हो सकते हैं, जैसे वो क्विक लर्नर हो सकता है लेकिन पढ़ नहीं रहा, उसका उसका एनालिटिकल पावर बहुत अच्छा है लेकिन वो ग्रेस्प नहीं कर रहा है।
बिल्कुल।
पहले ग्रेस्प करेंगे फिर एनालाइज करेंगे ना। उसकी क्रिटिकल एबिलिटीज़ बहुत अच्छी हैं लेकिन वो पढ़ेगा तब तो क्रिटिकल एबिलिटीज़ डिप्लॉय करेगा आंसर में। तो मैं ये कह रहा हूँ हर बच्चा एक यूनिक बच्चा होता है और उसकी आप यूनिकनेस में ट्रस्ट करें और उसके जो प्लस पॉइंट्स हैं, उसकी जो स्ट्रेंथ है, उनको पहचानें और उन स्ट्रेंथ में इन्वेस्ट करें। हो सकता है वो एक साइंस का स्टूडेंट अच्छा ना हो लेकिन वो लॉ में बहुत अच्छा काम कर सकता है, या वो वाइस वर्सा, या वो आर्ट्स में या फिजिक मनोविज्ञान में या इतिहास में बहुत अच्छा कर सकता है, साइंस नहीं पढ़ना चाह रहा। तो थोड़ा सा हमें ये चीज़ भी समझना चाहिए कि उसकी डायरेक्शन क्या है।
बिल्कुल बिल्कुल सर। सर लॉ से जुड़ा हुआ एक प्रश्न आया है जो कि लखनऊ से है, श्री राम जी। इनका प्रश्न है कि मैं एक ग्यारहवीं का छात्र हूँ और लॉ फील्ड में आना चाहता हूँ, आप मुझे सजेस्ट करिए कि कैसे मैं जुडिशियल सर्विस में जा पाऊँ।
बड़ी अच्छी बात है कि मुझे एक लॉ का भी प्रश्न सुनने को मिला। मैं समझता हूँ आज की तारीख में लॉ, लीगल स्टडीज़ एक बहुत बड़ा ऑप्शन है।
और स्टूडेंट्स को अपनी क्लास टेंथ के बाद इस बारे में सोचना चाहिए कि अगर उन्हें लीगल स्टडीज़ में जाना है तो इसके लिए एवेन्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं। देश में 27 नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज़ हैं और इसके अलावा बहुत अच्छी लॉ फैकल्टीज़ हैं। और जिन बच्चों को लगता है वो लॉ में जाना चाहिए, मैं जानता हूँ मेरे नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली में जो बच्चे आते हैं वो दिल्ली और बाहर के टॉप स्कूल से पढ़ के आते हैं, वो वो साइंस के बच्चे हैं जो इंजीनियरिंग और मेडिकल में भी जा सकते थे, लेकिन उन्होंने लॉ को चुना। तो अब ये नई शिक्षा नीति के तहत और वर्तमान में जो सरकार के स्तर पर प्रयास हो रहे हैं नई शिक्षा नीति के, उसके तहत ये चीज़ें अब बिल्कुल संभव हैं। तो आप जो राष्ट्र नेशनल लेवल पर क्लैट और नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली का आईलेट टेस्ट होता है, उसकी आप तैयारी कर सकते हैं। टेंथ एलेवेंथ क्लास से कोचिंग उपलब्ध है और लॉ को भी आप अपने दूसरे विषयों के साथ और कैरियर के साथ एक ऑप्शन बनाएँ और इसमें आगे जाके आपको बहुत संभावनाएँ हैं। आप बहुत अच्छे लॉयर बन सकते हैं, जज बन सकते हैं, आप कॉरपोरेट लॉयर बन सकते हैं, आप सिविल सर्वेंट बन सकते हैं। और मैं जो बच्चे ट्वेल्थ के बाद मेरे पास आते हैं उनको देख के मुझे लगता है कि उनका भविष्य बहुत अच्छा है।
बिल्कुल सर, जो बच्चे लॉ करना चाह रहे हैं वो निश्चित ही अपने सब्जेक्ट को लेकर आपसे मोटिवेट होंगे। सर एक और प्रश्न है जो कि चंडीगढ़ से है, विकास जी का। वो पूछते हैं कि जो ज्ञान और सफलता पाने के लिए क्या स्कूली किताबों का अध्ययन करना ही आवश्यक है?
देखिए, स्कूल में जो किताबें आपको पढ़ाई जाती हैं, the objective of those books is to provide you the basic and fundamental knowledge. तो वो किताबें सिर्फ किताबें नहीं हैं, उन किताबों में जो बेसिक नॉलेज है, क्योंकि आप एडवांस नॉलेज तो यूनिवर्सिटी स्कूल जाके आप ये कह सकते हैं कि मुझे क्या पढ़ना। School curriculum is designed in such a manner so that it could provide you the basic ideas relating, fundamentals relating to that subject. तो मुझे लगता है कि स्कूल का करिकुलम सोच समझ के बनाया जाता है और उन किताबों में वो सब चीज़ें होती हैं जो आपको उस स्तर पे जानना ज़रूरी है। अगर आप सिक्स क्लास पढ़ रहे हैं या एट्थ क्लास पढ़ रहे हैं तो उसमें जो फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, उनमें सारी वो चीज़ें बताई जाती हैं जो उस स्तर पे वो आपको वहाँ जानना ज़रूरी है। जब आप एडवांस लेवल पे जाएंगे तो एडवांस किताबें भी आपको मिलेंगी, जब आप रिसर्च के लेवल पे जाएंगे तो आप और किताबों की संख्या बढ़ा सकते हैं और दूसरी चीज़ें देख सकते हैं।
नहीं, ज़रूर सर। सर एक और प्रश्न है, प्रश्न आते जा रहे हैं लगातार, हम एक दो प्रश्न लेकर फिर अलविदा करते हैं। सर एक नवीन जी का प्रश्न है जो कि कोलकाता से है, वो पूछ रहे हैं कि आ, मेरे मतलब पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों के लिए पूछ रहे हैं कि मेरे बच्चे के लिए जो कि अभी छठवीं क्लास में है उसको इस फील्ड में जाना है, लॉ के फील्ड में, तो क्या-क्या रणनीतियाँ उसकी होना चाहिए और कैसे मैं उस क्षेत्र में उसको ला सकूँ?
देखिए, सिक्स क्लास तो थोड़ा अर्ली है, मैं उनसे ये कहना चाहूँगा, लेकिन इसमें कोई नुकसान नहीं है कि आप इसके बारे में सोचना शुरू करें और अभी आप उसको पढ़ने दीजिए जो भी स्ट्रीम वो ले रहा है। करीब करीब आप टेंथ के लेवल पे उसको आप जो हमारी जो लॉ की परीक्षाएँ होती हैं उनका आप कोई भी जो बेसिक गाइड होती है या जो उसका सिलेबस है उससे आप परिचित हो जाएं। उसमें लॉजिकल रीजनिंग होती है, लीगल रीजनिंग होती है, थोड़ा मैथमेटिकल एप्टीट्यूड होता है, जनरल नॉलेज होती है। इन सब विषयों के बारे में उसको थोड़ा थोड़ा बताना शुरू करें और करीब ग्यारहवीं में आके आप एक उसको ट्राई करने दें, एक पेपर आप दिला सकते हैं टेस्ट के तौर पे, और फिर ट्वेल्थ में वो किसी कोचिंग को ज्वाइन करके किसी अच्छी तैयारी करके वो इसमें सफलता पा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल। सर एक और प्रश्न है जो कि अंतिम प्रश्न है, स्वास्तिका है। स्वास्तिका जी तमिलनाडु से हैं। उनका प्रश्न है कि आप इस फील्ड में कैसे आए, क्या आपकी शुरुआत से ही ये स्ट्रेटजी थी कि आपको बीसी या एनएलयू या लॉ के फील्ड में आगे आना है?
देखिए, मैं आपको बताऊं कि मेरी ऐसी कोई वो नहीं थी कि मुझे वाइस चांसलर बनना है। मुझे ये ज़रूर इंटरेस्ट था, यूनिवर्सिटी जब मैंने ज्वाइन की, ग्रेजुएशन कर रहा था, कि मुझे एकेडमिक्स में रहना है, क्योंकि मुझे रिसर्च में बहुत इंटरेस्ट था। तो मैंने मुझे राइटिंग में इंटरेस्ट था और रिसर्च में इंटरेस्ट था, तो मैंने लगभग उसी तरह से अपने आप को तैयार किया, जहाँ मैं रिसर्च मैंने अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन परस्यू किया, उसके बाद रिसर्च परस्यू की, उसके बाद मैंने रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस में काम किया, उसके बाद मैंने यूनिवर्सिटीज़ में काम किया। और एक ये बड़ी लंबी यात्रा है। <clears throat> कई बार आप प्लान कुछ करते हैं, लेकिन मे-, मेरे केस में मुझे एकेडमिक्स में जाना था, तो मैंने कभी किसी सरकारी नौकरी में या उस तरह से कभी ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं शो किया और इस तरह से मैं यहाँ पहुँचा।
बिल्कुल सर, बिल्कुल। सर एक और प्रश्न है, प्रश्न लगातार आ ही रहे हैं।
जी।
प्रश्न है कि मैं अभी ग्यारहवीं का छात्र हूँ और पढ़ाई करता हूँ, मगर नियमित कुछ ना कुछ कमियाँ रह जाती हैं परीक्षा के समय में, तो ऐसी कौन-कौन सी विधाएं हैं? साथ-साथ में आप मुझे ये भी बताइए कि क्या मेडिटेशन योगा कारगर है पढ़ाई के दौरान, जो कि परीक्षा तनाव में भी राहत दे सके या परीक्षा से पहले भी?
पहले तो अच्छी बात यह है कि आप ये महसूस कर रहे हैं कि कुछ कमियां आपके विषय में रह जाती हैं या जो आप तैयारी कर रहे हैं। मुझे लग रहा है कि आप थोड़ा कंसंट्रेट करें, क्योंकि आजकल दिक्कत क्या है, जिस समय काल में हम रह रहे हैं, बहुत से मैं बच्चों को भी दोष नहीं दे रहा हूँ, जिस तरह का परिवेश हमारे सामने है उस परिवेश में हमारे पास ऑप्शंस बहुत हैं।
ऑप्शंस ज़्यादा होने की वजह से डिस्ट्रैक्शंस ज़्यादा है और उस इसमें गाइडेंस भी कम होता जा रहा, क्योंकि पेरेंट्स की भी अपनी समस्याएं हैं, वो अपने कामों में उलझे रहते हैं, वो बच्चों के साथ बहुत समय नहीं देते हैं या बच्चों की तैयारी में उस तरह पार्टनरिंग नहीं कर पाते हैं। तो मैं इनसे ये कहना चाहूँगा कि अगर तो आप कुछ ध्यान योगा कुछ आपने सीखा है या कुछ किसी के मार्गदर्शन में आप कर सकते हैं तो वो आप ज़रूर करें। इससे आपको दो फ़ायदे होंगे। एक तो आपको फिज़िकल स्ट्रेंथ मिलेगी ज़्यादा मेहनत करने की, दूसरा आपको मेंटल स्ट्रेंथ भी मिलेगी कंसंट्रेट करने की। और दोनों चीज़ें लॉन्ग रन में बड़ी कारगर हो सकती हैं अगर आपको इस इसमें सफलता प्राप्त करनी है। लेकिन एक चीज़ मैं और भी कहना चाहूँगा कि छोटी मोटी असफलताएं अगर आपके समक्ष आती भी हैं तो आप उनसे ज़्यादा परेशान मत हो, ज़्यादा घबराएं मत, क्योंकि कहीं ऐसा नहीं होता कि इसके बाद कोई अपॉर्चुनिटी नहीं आएगी। अपॉर्चुनिटीज़ बहुत है। आज के दौर में आप हैं, आपके पास सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि आप you are living in a world of options. आपके पास बहुत ऑप्शन है। पहले एक साइंस का विद्यार्थी आर्टिस्ट नहीं बन सकता था, अब वो कुछ भी बन सकता है। तो आप अपनी जो क्रिएटिविटी है आप उसको उसको ज़िंदा रखें। और वो क्रिएटिविटी ज़िंदा रखने का तरीका है कि आप पॉजिटिव रहें। मैं आपसे कह रहा हूँ पॉजिटिव रहना बहुत ज़रूरी है। और आप बहुत सी अच्छी किताबें पढ़ें, अगर आपके पास समय मिलता है तो आप ये गाइडेंस लें, अपने टीचर्स से पूछें, कुछ और भी पढ़ें जो आपको मोटिवेट करे। इतना ज़्यादा है, जैसे मैंने अभी इसी में स्टीव जॉब्स को बताया, विषय का आप माइंडफुलनेस करें, the code of an extraordinary mind पढ़ें आप, आप अल्केमिस्ट पढ़ें, you know अभी मैं पढ़ रहा, आप हरारी को पढ़ें, कुछ तो पढ़ें आप, जो आप लोगों के विषय में जानें जो आपको मोटिवेट करेगा। मोटिवेशन से बड़ी कोई ताकत नहीं है, क्योंकि सारी एनर्जी आपके अंदर है, आपके परिवेश में से आपको कुछ नहीं लेना। आपको ईश्वर ने इतना दे के भेजा है कि आप एक एक अपनी क्षमता पे काम करने लगेंगे तो you are bound to become extraordinary.
ज़रूर सर, आपके द्वारा दिए गए मार्गदर्शन, दिए गए जवाब से हमारे exam warriors निश्चित ही लाभान्वित होंगे और कहीं ना कहीं परीक्षा तनाव नियमित बना रहता है और हम नए नए विशेषज्ञ, नए नए प्रेरक वक्ताओं के साथ में exam warriors के साथ संवाद करते हैं। तनाव को लेकर उनको जो भी समस्या होती है उसका समाधान करते हैं। आज के Pariksha Parv में हमारे साथ थे एनएलयू के VC professor doctor G.S Bajpai sir. उनके द्वारा निश्चित ही आप लोग अपने प्रश्नों, जो आपके प्रश्न थे उनके जवाबों से संतुष्ट होंगे। इसी इस Pariksha Parv सत्र में आज हम यहीं पर विराम लेते हैं। अगले सत्र में परीक्षा तनाव को लेकर आपसे एक नए विशेषज्ञ के साथ में चर्चा करेंगे।
परीक्षा तनाव को लेकर आपसे जुड़ेंगे। हमारे exam warriors, हमारे अभिभावक, हमारे पेरेंट्स, जो भी लोग हैं, कैसे भी प्रश्न हो परीक्षा तनाव से, आप हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से जुड़ें और हमारे अपडेट्स के साथ में आएँ। धन्यवाद।